Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। पुराने शर्ट के साथ बेहतरीन आइडियाज़ लेकर आई हूँ। सातों आइडियाज़ एक से बढ़कर एक है, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो फर्स्ट आइडिया है, इस तरीके से आर्म होल से मैंने स्लीव्स को कट कर लिया है और पूरा वन पीस बना लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है राइस बैग। स्क्रीन पे मेजरमेंट शो है। स्टिफनेस बढ़ाने के लिए राइस बैग, आटा बैग कुछ भी ले सकते हैं। बड़े वाले पीस का हम निकालेंगे लंबाई वाले पोर्शन से सेंटर पॉइंट और 3.5 इंच पर हम डाउन निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से सेंटर पॉइंट से 3.5 इंच नीचे जाकर हम निशान लगा लेंगे और यहाँ पे जो शर्ट का कॉलर होता है वो रख लेंगे। इस तरीके से करते हुए अच्छे से फ्लैट बिछा लेना है और पिन अप कर लेना है। जो कपड़ा नीचे से एक्स्ट्रा है इसे हम कट कर लेंगे और इस कट वाले पार्ट से छोटा सा पार्ट निकालेंगे कपड़े का। ये जो कॉलर वाला पोर्शन है नीचे से फ्लोर दिख रहा होगा आपको, यहाँ पर आपको रखते हुए पूरे पे पिन अप कर लेना है। चारों साइड आपको सिलाई लगाना है कॉलर वाले साइड से, ताकि नीचे से हमारा जो है कुछ भी राइस बैग हो, लाइनिंग हो, कुछ भी ना दिखे, वन पीस में रेडी हो जाए। लंबे वाले पीस पे देखिए मैंने लाइनिंग लगाया है, ऊपर राइस बैग है और इस शर्ट को ज्वाइन करके कपड़ा बना लिया है लंबा पीस। इस तरीके से रखते हुए हमें पिनअप करना है और सिलाइयाँ लगा के इसे क्विल्ट करना है। जितना एक्स्ट्रा कपड़ा था जो कॉलर के पास लगाया था उसे अंदर की तरफ से कट कर दिया है। पूरे पर इस तरीके से फ्लैट बिछा लेना है। देखिए 3.5 इंच पर जो निशान लगाया था सेंटर पॉइंट से नीचे जाकर हमें कॉलर को वहीं पर रखना है। तो बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे कॉलर को मत रखिएगा, वरना आपका ऑर्गेनाइजर डिस्टर्ब हो जाएगा। जैसे बता रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके रखिएगा, 3.5 इंच या फिर 4 इंच। तो इस तरीके से रखने के बाद चारों तरफ पिनअप कर लीजिए। दोनों पीस इस तरीके से रेडी हो जाएंगे। चारों तरफ हमें सिलाइयाँ लगा के इसे अच्छे से क्विल्ट कर लेना है। बीच में सिलाइयाँ लगा लीजिए क्रॉस में। तो देखिए जो शोल्डर वाला पार्ट होता है यहाँ पर हल्की सी गोलाई होती है, तो कपड़ा बिल्कुल फ्लैट नहीं होता, तो छोटी सी प्लेट्स डाल लीजिए।
बस इस तरीके
तरीके से आपको सिलाइयाँ लगानी है और ध्यान रखिएगा जो बटन पट्टी है वहाँ पर भी आप सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लीजिएगा। लंबे वाले पीस पे हम जिप को अटैच कर देंगे। जिप की सीधी साइड नीचे की तरफ रखना है और पलट कर पूरे पर टॉप स्टिच लगाना है। स्टिच करने के बाद अब देखिए जो ये रफ साइड है इस पर मैंने सवा इंच की पट्टी ली है। इस पट्टी पर दोनों साइड से फोल्ड करके हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो अभी मैं एक साइड फोल्ड कर रही हूँ, अब इस तरीके घुमाते हुए दूसरे साइड फोल्ड कर लेंगे। इससे जिप हमारी फिनिश हो जाएगी और रफ साइड भी नहीं रहेगा तो जिप हमारी लंबे समय चलेगी। डबल रनर ऐड कर लेंगे, एक्स्ट्रा कट कर देंगे। अब देखिए इसकी जो चौड़ाई वाला पोर्शन है इस पर हम सेंटर पॉइंट का निशान लगा लेंगे। जो ये लंबा वाला पीस है इसका हम सेंटर पॉइंट निकालेंगे चौड़ाई वाले पार्ट से। अब जो ये कॉलर वाला मैंने बनाया है पूरा वन पीस, इस पे हम सेंटर पॉइंट का निशान लगाएंगे लंबाई वाले पोर्शन पे। तो देखिए सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से अटैच करना है। बस ध्यान देने वाली बात ये है, ये जो कॉलर वाला पोर्शन आप देख रहे हो, जिप वाली साइड हमको इसी तरफ रखनी है, बस इसका ध्यान दीजिएगा। बाकी दोनों सेंटर पॉइंट को आपस में मिलाना है और अच्छे से पिन अप कर लेना है। दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रहेगी, जिप हमारी कॉलर वाले साइड पे रहेगी।
तो इस तरीके से करते हुए हमें पिन अप कर लेना है। अब देखिए जिप वाले साइड से हमारा कॉलर वाला पार्ट अटैच हो जाएगा। जिप वाले साइड से अटैच होगा तो ये हमारा फ्लैप बन जाएगा और और दूसरे साइड वाला हमारा बेस बन जाएगा। देखिए इस तरीके से आपको मेज़रमेंट लेके दिखा देती हूँ। कहीं भी कुछ छोटा बड़ा नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ एकदम अच्छे से फिट बैठ जाता है। ये देखिए कॉर्नर तक आ चुका। दूसरे साइड भी सेम तरीके से देखिए, ये हमारा बेस है जो बिना जिप के है, ये भी बिल्कुल फिट बैठ रहा है। अब हमें सिलाइयाँ लगानी, एक सिलाई इस साइड लगाना है और एक सिलाई इस साइड लगाना है। दोनों पर सिलाई लगाने के बाद आपको देखिए मशीन से हटाना नहीं है, मैंने दिखाने के लिए हटाया था। अब इस पूरे पर हमें सिलाई लगाना है। तो इस तरीके से पूरे पे ये हमारा फिट बैठ जाएगा। तो इस तरीके से घुमा घुमा के हम सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए दूसरे साइड आ चुके हैं। ये हमारा बेस और जो फ्लैप है स्टिच हो चुका है दोनों साइड। जिपर वाले साइड से इसको ओपन करेंगे, पलट के सीधा करेंगे, सारे कॉर्नर्स और साइड्स को अच्छे से बाहर निकाल लेंगे। जिप जो हमारी फ्लैप पे लगी थी उसको भी मैंने सवा इंच की पट्टी से फिनिश कर लिया है सेम तरीके से। अब अंदर की तरफ जो रफ मार्जिन दिख रहा है आपको, रफ एजेस, इसको अंदर की तरफ इस तरीके से करते हुए पूरे पर सिलाई लगा लीजिए। तो जो रफ साइड है वो आपकी स्टिचिंग में दब जाएगी और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये आपका बैग तैयार हो जाएगा। तो देखिए खूब सारे कपड़े रखिए या फिर खूब सारी शर्ट रखिए, तो इसमें आराम से आपकी 10 से 15 शर्ट आ जाएगी और इस तरीके से मार्केट में शर्ट ऑर्गेनाइज़र मिलते हैं। तो इसी तरीके से मैंने दूसरा बनाया था ये वाला, तो उसमें थोड़ा सा ख़राब हो गया है, कुछ कील वगैरह इसमें लग गई है। तो देखिए लाइनिंग का कपड़ा ऊपर से दिख रहा होगा, तो ब्लू वाला मैंने फोम से बनाया था और ये राइस बैग से। सेकेंड आइडिया में देखिए मैंने दोनों स्लीव्स को कट कर लिया है और स्लीव्स को ना आप बिल्कुल बाहर की तरफ से कट करिएगा, अभी मैं दिखाती हूँ आपको। तो इस मेथड से आप बनाओगे बैग तो आपका बैग जो है 3 से 4 इंच का एक्स्ट्रा बड़ा बनेगा। बटन पट्टी मैं कट कर रही हूँ, आप चाहो तो इस बिना कट किए भी इसको बटन के साथ बना सकते हो। मैं जिप लगाऊंगी तो जिप को लगा लेंगे इस तरीके से। तो कोई मेजरमेंट नहीं है, बिल्कुल फ्री पैटर्न बना रही हूँ क्योंकि सबकी शर्ट का जो साइज़ है बड़ा छोटा होता है, कोई लार्ज पहनता है, कोई एक्सेल पहनता है। तो सीधी साइड अंदर की तरफ रखते सिलाई लगा लिया है, ऊपर से पलट के टॉप स्टिच लगा लिया है। साइड से फिटिंग की सिलाई है, जो हमारा जो आर्म होल का वाला हिस्सा खुला था बस उस पर सिलाई लगा ली मैंने। तो देखिए इस तरीके से वी शेप में आ गया। वैसे हम जब शर्ट कट करते हैं तो बिल्कुल अंदर से कट करते हैं। थ्री बाई थ्री का कॉर्नर बना लेंगे, आप फोर बाई फोर से लेकर फाइव बाई फाइव तक बना सकते हैं। मैंने कॉर्नर बना लिया, अब इसी कॉर्नर पे हम कट कर लेंगे। तो ये मैंने कॉर्नर कट कर लिए। अब देखिए क्या करना है, इस तरीके से पूरा कपड़े को खोलते हुए फ्लैट कर लीजिए। स्लीव्स वाले पोर्शन से बिल्कुल नीचे की तरफ से मैंने कट किया था इसको। जितना मैंने कॉर्नर लिया है उतनी ही बड़ी मैंने पॉकेट ली। अगर आप फाइव बाई फाइव का कॉर्नर बनाना तो उसी के हिसाब से पॉकेट ले लीजिएगा। तो दो पॉकेट बन जाएगी, बस ध्यान रखिएगा जिप वाले साइड से पॉकेट का मुंह ओपन होना चाहिए। दोनों पॉकेट ऐड कर ली। पट्टियाँ कट कर लेते हैं बेल्ट के लिए। तो 15 से 16 इंच तक की बेल्ट बना सकते हैं, जितना कपड़ा है हमें इसी में एडजस्ट करना है। तो कपड़े की पट्टी बना लिया, बेल्ट बना लिया मैंने, ये 16 इंच का बेल्ट है। 15 16 जितना रखना है रख लीजिए। इस तरीके से करते हुए अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई करके अच्छे से पक्का कर लेंगे। दोनों बेल्ट अटैच हो गई है, अब डबल रनर हम ऐड कर लेंगे।
रनर ऐड कर लिया, इसको पलट के उल्टा कर लेंगे। फिटिंग की दो सिलाइयाँ लगी हैं, दो सिलाइयाँ हम ऐसे लगा लेंगे। स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को फिनिश कर लेंगे, कॉर्नर बना लेंगे ऐसे खींचते हुए। चार सिलाइयाँ लगा ली, चार पट्टियों से इसकी रफ साइड को फिनिश कर लेंगे, पलट के सीधा कर लेंगे। अब देखिए इसमें खूब सारे कपड़े लगे रख लिए मैंने। तो अगर नॉर्मल तरीके से आप बनाते हो तो आपके बैग का साइज़ छोटा बनता है, पर इस प्रोसेस से आपका बैग बड़ा बन
और दो पॉकेट के साथ बनता है। तो चलिए अब थर्ड आइडिया की तरफ चलते हैं। इसमें फिर से मैंने लिया है purani shirt, इसकी पॉकेट को रिमूव कर लेना है, बटन्स को बंद करके फ्लैट बिछा लेना है। डीआईवाई करके मैंने एक गद्दी बनाई थी जो कि बहुत अच्छी बनी थी। इस तरीके से इसके ऊपर रख के आपको चारों तरफ से वन इंच का मार्जिन छोड़ना है और एक्स्ट्रा कट कर लेना है। तो देखिए फिटिंग की सिलाई तो लगी हुई है, वहाँ से कुछ नहीं करना। हाइट है गद्दे की थ्री इंच, तो मैंने इसको जस्ट हाफ कर दिया है one point five inch. One point five inch के कॉर्नर बना लेंगे चारों तरफ से। तो गद्दी की जितनी भी हाइट होगी उसका आपको जस्ट हाफ कर देना है, उल्टा कर लेंगे। दो साइड से फिटिंग की सिलाई लगी हुई है, बस दो साइड हमें सिलाई लगानी है। कॉर्नर बना लेंगे ऐसे खींचते हुए, बटन्स को खोल के इसको पलट के सीधा करेंगे। देखिए हमारा सिर्फ पाँच मिनट में ही गद्दी बन के तैयार हो जाती है, जो गद्दी का कवर है। अब आप इस तरीके से गद्दी को यूज़ करिए बैठने के लिए, और जब भी ये गंदी हो जाए बस आपको कवर को निकालना है और इसको वॉश कर लेना है। तो ये ईजी सा डीआईवाई था जो कि सिर्फ पाँच मिनट में ज़ीरो कॉस्ट में बना है। तो ऐसे आपकी purani shirt भी यूज़ हो गई और आपकी गद्दी का कवर भी बन गया। चलते हैं फोर्थ आइडिया की तरफ। फिर से मैंने पॉकेट को रिमूव कर लिया है, आर्म होल से लेकर स्लीव्स को हटा लिया और कॉलर सिक्स बाई सिक्स का हम कॉर्नर बना रहे हैं चारों साइड से। तो ये मैंने कॉर्नर बना लिया। कॉर्नर बना के हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद देखिए मेरे पास लेस रखी थी जो कि मैंने पॉकेट में लगा लिया है ताकि देखने में थोड़ा सा और खूबसूरत लगे। जहाँ पर कट लगाया था उसको फ्लैट कर लिया है, पिन अप कर लिया। पिन करने के बाद हम पॉकेट को अटैच कर लेंगे। उल्टा करके दो साइड से सिलाई लगा लेंगे क्योंकि दो साइड से तो फिटिंग की सिलाई लगी हुई है। कॉर्नर बना लेंगे ऐसे खींचते हुए। तो ऐसे खींच के हम सिलाई लगा लेंगे। चारों साइड हमें इसी तरीके से कॉर्नर बना लेना है। देखिए पॉकेट बन गई और मैंने इसमें काफ़ी कपड़े रखे हुए हैं। तो इस तरीके से आपका छोटा मोटा ऑर्गेनाइजर बन जाएगा। तो आप छोटे मोटे कपड़े रखिए या अंडरगारमेंट। फिफ्थ आइडिया में देखिए शर्ट की जो स्लीव थी,
कोई भी बेबी फुटवेयर हो तो उसका बेस रख के आप इस तरीके से कट करना है। तो देखिए डायरेक्ट मत कट करिएगा, हल्का सा मार्जिन लेना है आपको, हाफ इंच का मार्जिन लेना है। जब भी आप फुटवेयर बनाइए तो बेस का मार्जिन ज़रूर रखिएगा ताकि स्टिचिंग में जाए। दोनों पैर के बना लिए हैं मैंने। देखिए 5.5 इंच ऐसे आ रही है चौड़ाई, 3 इंच। कितना आपको लेना है ये कैसे डिसाइड करेंगे आप? 1 इंच आपको एक्स्ट्रा लेके चलना है, यानी 4 इंच आपकी फिटिंग आनी चाहिए। तो आप कितना लोगे? 5 इंच लोगे। क्यों? क्योंकि हाफ हाफ इंच आपका स्टिचिंग में चला जाएगा। दो पट्टियाँ ले ली हैं मैंने, 5 इंच और चौड़ाई रखी है मैंने 2.5 इंच।
तो इस तरीके से करते हुए दो मैंने फोम डाल के पट्टियाँ बना ली हैं। ये सिक्स इंच की पट्टी रखी है मैंने, चौड़ाई आप अपने हिसाब से भी रख सकते हो। पलट के सीधा कर लिया है। इसमें डालेंगे अब इलास्टिक। इलास्टिक डालने के बाद एक साइड से सिलाई लगा लेंगे ताकि ये अंदर ना चला जाए। इस तरीके से पुश करके पूरा कपड़ा हमारा इलास्टिक में सेट हो जाना चाहिए। दूसरे साइड से भी सिलाई लगा लेंगे। 1.5 इंच का डिस्टेंस लिया ऊपर से और दोनों पर इस तरीके से रखते हुए साइड को सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद देखिए इस तरीके से दोनों साथ में स्टिच करती जाइए, दोनों पैर के फुटवेयर आपके रेडी होते जाएंगे। तो इस तरीके से मैं बेबी सैंडल बना रही हूँ। देखिए जो ये रफ साइड को फिनिश करना होगा पाइपिंग लगा के, तो इस तरीके से उल्टे साइड से हम लगाना शुरू करेंगे। सवा इंच की पट्टी ली है, ऊपर की तरफ डबल फोल्ड कर देंगे तो फिनिशिंग से हमारे रफ साइड भी फिनिश हो जाएंगे और पाइपिंग से एक डिज़ाइन भी बन जाएगा। अब जो इलास्टिक वाला पोर्शन रेडी किया है इस तरीके से इसको भी स्टिच करके दोनों पार्ट्स को ज्वाइन कर देंगे। तो ये हमारे बेबी फुटवेयर रेडी हो चुके हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो देखिए सिक्स्थ आइडिया में पॉकेट को रिमूव कर लिया है, कट करके निकाल लेंगे ऊपर वाले साइड को। तो ये शर्ट मेरी थोड़ी ख़राब हो चुकी है इसलिए मुझे ज़्यादा कपड़ा हटाना पड़ा। डिस्टेंस ले लीजिए, बटन पट्टी को एक साइड कर लीजिए, 3.5 इंच का गैप लिया है मैंने। डिस्टेंस बिल्कुल सेम रखिएगा, जितना डिस्टेंस रखिएगा उससे हाफ इंच कम, मतलब 3 इंच का हम कॉर्नर बनाएंगे। 3.5 इंच का बटन पट्टी सेट किया तो 3 इंच का कॉर्नर बना लिया चारों साइड से। दो साइड से फिटिंग की सिलाई लगी है तो बस दो साइड हमें सिलाई लगाना है। कॉर्नर बना लेंगे ऐसे खींचते हुए। तो कॉटन की शर्ट है तो रफ साइड को फिनिश नहीं किया, चाहो तो फिनिश कर सकते हो। पलट के सीधा कर लिया है। खूब सारे कपड़े आपके इसमें स्टोर हो जाएंगे। मैंने बहुत सारे इसमें कपड़े रखे हैं। और देखिए डबल बेडशीट, जो डबल बेड की बेडशीट होती है वो ज़्यादातर रखी है मैंने, तो सोचिए कितना स्पेस होगा। तो फ्री कॉस्ट का बना ये ऑर्गेनाइज़र जो कि बहुत सारे कपड़े स्टोर करने के लिए बिल्कुल तैयार है। चलते हैं अब सेवेंथ आइडिया की तरफ। तो सेवेंथ आइडिया में मैंने यहाँ पे लेडी शर्ट ली है, कोई भी शर्ट ले सकते हो। इस तरीके से करते हम सीधे कट कर लेंगे। स्लीव्स को निकाल लिया मैंने। आपको देखना है हैंगर आपका कहाँ तक आ जाएगा। अगर बड़ी शर्ट है जब भी आप इसी तरीके करिएगा, दोनों को अंदर की तरफ फोल्ड करते हम पहले ऐसे सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड। तो आर्म होल को ऐसे फिनिश कर लेंगे स्टिच करके। अब देखिए बटन को मैंने खोल लिया, बैक साइड से बिल्कुल फ्लैट कर लेंगे। मेरे पास ये ट्रांसपेरेंट शीट रखी है, आपके पास जितनी बड़ी हो आप उतना बड़ा बना सकते हो। मैं बिल्कुल बेसिक पैटर्न आपको सिखा दे रही हूँ। जितना बड़ा था मैंने रेक्टेंगल पीस बना लिया, उससे मैंने वन इंच अंदर की तरफ कर लिया। इसके बाद कट करिएगा, अगर बराबर से कट करेंगे तो आपका जो ये शीट वाला पोर्शन है ये बड़ा हो जाएगा और शीट आपकी फिट नहीं बैठेगी, छोटी पड़ जाएगी। कट बड़ा और शीट छोटी, तो इसलिए इस तरीके से करिएगा। वन इंच का मार्जिन लेके अंदर की तरफ कॉर्नर पे कट लगा लिया, अंदर की तरफ फोल्ड करके पूरे पर टॉप स्टिच लगा लेंगे। अब इस तरीके से विंडो जैसी बन गई है, अंदर हमने ट्रांसपेरेंट शीट रख के स्टिच कर लिया, बटन्स को बंद कर लिया है। नीचे की तरफ आप पहले एक सिलाई लगा लीजिए।
कुछ नहीं करना, सिंपल कुछ सीधे साइड से ही आप सिलाई लगा लीजिए। इस तरीके से देखिए हैंगर को मैंने रखा है, तो ये आपका बिल्कुल हैंगिंग ऑर्गेनाइजर रेडी हो चुका है। आप इसको दो तरीके से यूज़ कर सकते हो। कैसे, एक बार तो आप कपड़े इस तरीके से हैंग कर सकते हो। तो ये तो कपड़े को लंबाई में फोल्ड किया है, इससे कपड़े आपके सेफ रहेंगे, धूप धूल मिट्टी से बचे रहेंगे। तो अब आप साड़ी रखिए या सूट रखिए, तो इस तरीके से धूल मिट्टी से तो बचेंगे ही, साथ में ट्रांसपेरेंट शीट होने की वजह से विजिबल भी है कि आपने कौन वाली ड्रेस रखी है इसमें। अगर बीच से आपने सिलाई लगा ली तो आपका ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो एक में नीचे की तरफ ब्लाउज पेटीकोट रख लीजिए, ऊपर की तरफ साड़ी, जैसे भी रखना रख लीजिए। मैंने छः लूप बनाए हुए हैं। इस तरीके से आपको कॉर्नर पे स्टिच कर लेना, कुछ नहीं करना, हल्का सा फोल्ड करिए और सिलाई लगा लीजिए। तो इस तरीके से रखा है मैंने, इसी पैटर्न में आपको सिलाई लगानी है। देखिए इस तरीके से फोल्ड किया और इस तरीके से सिलाई लगा लिया। तो बॉटम नीचे की तरफ रख लीजिए और जो ऊपर का टॉप है वो आप ऊपर की तरफ रख लीजिए, हैंग कर लीजिए। इस तरीके से भी आपका सेपरेट रहेगा। ब्लाउज पेटीकोट अलग, साड़ी अलग, या फिर अगर आप कुर्ती वगैरह पहनते हो तो नीचे अपनी पैंट रख लीजिए, प्लाजो, और ऊपर कुर्ती रख लीजिए। इस तरीके से टाई कर लेना है। तो देखिए चाहे आप इस तरीके से रखिए, और अगर कपड़े नीचे की तरफ रहते हैं, स्पेस लेते हैं, तो आप इसको हैंग भी कर सकते हो। नॉट लगाकर टाई कर लीजिए अच्छे से और इस तरीके से फोल्ड भी हो जाएगा। तो ये सिंपल से आइडियाज़ थे जो कि पुरानी शर्ट से बने थे। पुरानी शर्ट तो वेस्ट रखी रहती है, इस तरीके से यूज़ में ला के आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं अपने लिए, अपने घर के लिए। तो शर्ट भी यूज़ हो जाएगी, काफ़ी चीज़ें तैयार हो जाएंगी। तो सिंपल से आइडियाज़ I hope आपको पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.